हाँ जी, एम आई ऑडिबल?
Yes sir.
चलिए ठीक है जी, फर्स्ट क्लास हो चुकी है जीएसटी की, ये हमारी सेकंड क्लास है, मतलब चैप्टर नंबर 12 बेसिकली हम लोगों को स्टार्ट करना है। फर्स्ट क्लास में हमने चैप्टर नंबर 11 कवर किया था, बेसिक कंसेप्ट्स देखे थे with respect to GST। Chapter number 12 basically supply के बारे में है। देखिए, सप्लाई सबसे इम्पोर्टेंट वर्ड है जीएसटी में, क्योंकि supply is point of taxation, या हम कह सकते हैं टैक्सेबल इवेंट, या फिर हम कह सकते हैं टैक्स इंसिडेंस। कुल मिलाकर सप्लाई ऐसा पॉइंट है जब जीएसटी ट्रिगर होता है। इसका मतलब अगर कोई भी ट्रांजैक्शन है, कोई भी एक्टिविटी है जो सप्लाई टर्म में कवर नहीं हो रहा, तो उस ट्रांजैक्शन या उस एक्टिविटी पर जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है, राइट। तो सप्लाई को डिफाइन किया गया है सेक्शन 7 ऑफ सीजीएसटी एक्ट 2017। हमने अपनी फर्स्ट क्लास में देखा था कि हमारे पास एसजीएसटी एक्ट्स हैं, हमारे पास सीजीएसटी एक्ट है, हमारे पास यूटीजीएसटी एक्ट है, आईजीएसटी एक्ट है और कंपनसेशन टू स्टेट एक्ट है। तो मेजरली 5 एक्ट्स हम कह सकते हैं, मतलब जहां मैं एसजीएसटी को एक ही कंसिडर कर रहा हूं तो मेजरली 5 एक्ट्स हम कह सकते हैं। आज की क्लास में हम जो भी सेक्शन डिस्कस करेंगे, शेड्यूल डिस्कस करेंगे, वो सब किसके होंगे? सीजीएसटी के, राइट। तो सेक्शन 7 में डिफाइन किया गया है सप्लाई को। पहले सेक्शन 7 को देख लेते हैं, उसके बाद सेक्शन 7 के एक एक पॉइंट को डीपली समझेंगे। हाँ जी, स्कोप ऑफ सप्लाई। तो what comes under the scope of supply, sub section 1। Basically section 7 को हम देखते हैं अगर, तो आप थोड़ा सा यहाँ पर कुछ कंटेंट रेड में देख रहे हैं, कुछ आप देख रहे हैं कटा हुआ है और कुछ कंटेंट रेड में है, राइट। जो फिलहाल यहाँ से ओमिट हो चुका है या जो नया कंटेंट ऐड किया गया, ये सारी अपडेशंस है जो कि प्रीवियस लेक्चर्स से अगर हम कंपेयर करेंगे तो प्रीवियस बैच में जो लेक्चर्स लिए गए थे उनके मुकाबले ये अपडेशंस है। तो मेरी रेफरेंस के लिए भी है कि भाई प्रीवियस बैच के अंदर क्या-क्या हम लोगों ने पढ़ाया था, और आप लोगों के रेफरेंस के लिए भी है कि पहले क्या था और अब लेटेस्ट प्रोविजंस क्या है हमारे पास। ठीक है, तो सब सेक्शन 1 क्या कह रहा है सेक्शन 7 का? हम किसकी बात कर रहे हैं? सेक्शन 7 के सब सेक्शन 1 की। सेक्शन 7 किसका? Of CGST act.
एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए कहानियाँ याद हो या ना हो, लेकिन स्पेसिफिक कंटेंट आपके माइंड में होना चाहिए। तो सेक्शन 7 ऑफ सीजीएसटी एक्ट, सब सेक्शन 1 बात कर रहा है what comes under the scope of supply, sub section 2 बात कर रहा है what is outside the scope of supply, और सब सेक्शन 3 बात कर रहा है transactions which are either supply of goods और सप्लाई ऑफ सर्विसेज। मतलब जहां पर खुद इस एक्ट के अंदर दे दिया गया है कि भाई इस ट्रांजैक्शन को, इस एक्टिविटी को सप्लाई ऑफ गुड कंसीडर किया जाएगा या सप्लाई ऑफ सर्विस कंसीडर किया जाएगा। ठीक, पहले क्या होता था, जीएसटी से पहले हमने देखा था प्रीवियस क्लास में कि जब जीएसटी नहीं था तो जी अगर हम गुड्स की बात करें तो मैन्युफैक्चरिंग या प्रोडक्शन ऑफ गुड्स के ऊपर एक्साइज ड्यूटी पे की जाती थी, राइट। और अगर हम सेल ऑफ गुड्स की बात करें तो सेल ऑफ गुड्स के ऊपर या तो सेंट्रल सेल्स टैक्स, अगर हम बात कर रहे हैं इंटर स्टेट सेल की, और अगर हम बात कर रहे हैं इंट्रा स्टेट सेल की विद इन द स्टेट तो वैट। तो जी गुड्स के ऊपर हमारे पास डिफरेंट टैक्सेस थे, इनडायरेक्ट टैक्सेस। और अगर हम सर्विसेज की बात करते हैं तो हमें पे करना पड़ता था सर्विस टैक्स, राइट। तो सर्विसेज के ऊपर अलग टैक्स था और गुड्स के ऊपर अलग टैक्सेस थे। अब क्या है कि हम बात करते हैं सिर्फ सप्लाई की, ना हम बात करते हैं सेल की, ना मैन्युफैक्चरिंग की, ना प्रोडक्शन की। हम किस चीज़ की बात कर रहे हैं? सिर्फ सप्लाई की, चाहे सप्लाई हो गुड्स की या फिर सर्विसेज की या फिर बोथ। कोई ऐसी ट्रांजैक्शन है जहां पर हम सामने वाले को गुड्स भी प्रोवाइड कर रहे हैं, गुड्स के साथ साथ सर्विसेज भी प्रोवाइड कर रहे हैं, या फिर सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। बोथ का मतलब गुड्स के साथ साथ सर्विसेज भी प्रोवाइड कर रहे हैं। जैसे कि अगर किसी रेस्टोरेंट के अंदर हम खाना खाने जाते हैं तो वो लोग हमें फूड भी देते हैं, उसके अलावा वहाँ बैठकर खाने की फैसिलिटी भी देते हैं। तो बेसिकली वो दोनों चीज़ हमें दे रहे हैं, तो बोथ, राइट। तो चाहे गुड्स की बात करें, चाहे सर्विसेज की बात करें, चाहे दोनों की बात करें, आज की डेट में क्या एप्लीकेबल है? जीएसटी। अलग अलग टैक्सेस खत्म हो गए हैं, सब जीएसटी के अंदर सब समड हो गए हैं, राइट। तो पहले बड़ा कंफ्यूजन हुआ करता था कि भैया इस स्पेसिफिक ट्रांजैक्शन को सेल ऑफ गुड्स कंसीडर किया जाएगा या फिर सप्लाई ऑफ सर्विसेज कंसीडर किया जाएगा। अब अब क्या हो गया है कि इन्होंने यहाँ पर देखो थोड़ा सा चीज़ों को क्लियर कर दिया है। सब सेक्शन 3 क्या है सेक्शन 7 का, कि भैया हम आपको बता रहे हैं कि किस ट्रांजैक्शन को जहाँ पर जितने भी डाउटफुल केसेस थे वो नोटिफाई करवा दिए गए हैं कि किस ट्रांजैक्शन को सप्लाई ऑफ गुड्स कंसीडर किया जाएगा, किस ट्रांजैक्शन को सप्लाई ऑफ सर्विसेज कंसीडर किया जाएगा। ठीक है जी, आ जाइए एक बार दोबारा से, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है तो मैं यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूँ। हम सेक्शन 7 पढ़ रहे हैं, तो जी sub section 1, what is inside the scope of the term supply, मतलब सप्लाई में क्या-क्या कंसीडर किया जाएगा, किस लिए पढ़ना जरूरी है। कहता है भैया ये सप्लाई जो है ये ही टैक्सेबल इवेंट है। अगर कोई ट्रांजैक्शन या फिर कोई भी एंट्री, कोई भी एक्टिविटी सप्लाई में कवर नहीं हो रही तो जीएसटी एप्लीकेबल नहीं है। ठीक, फिर जी सब सेक्शन 2 कहता है what is outside the scope of supply, और सब सेक्शन 3 ये क्या कह रहे हैं हमें, कहता है जी डीम्ड सप्लाई ऑफ गुड्स, मतलब किस ट्रांजैक्शन को सप्लाई ऑफ गुड्स कंसीडर किया जाएगा, सप्लाई ऑफ सर्विस कंसीडर नहीं किया जाएगा, किस ट्रांजैक्शन को सप्लाई ऑफ सर्विस कंसीडर किया जाएगा, सप्लाई ऑफ गुड्स कंसीडर नहीं किया जाएगा। तो डीम्ड लिख दूँ मैं, डीम्ड का मतलब भैया लॉ ने पहले ही डिफाइन कर दिया है, आपको अपना माइंड यूज करने की जरूरत नहीं है, इट शैल बी डीम्ड, राइट। तो डीम्ड सप्लाई ऑफ, ठीक है जी। अच्छा, अमेंडमेंट हुई और एक हमारे पास न्यू सब सेक्शन आया, सब सेक्शन 1A, न्यू सब सेक्शन आया हमारे पास। अगर आप नोट्स देखते हैं तो आपको क्लियर कट पता चलेगा, पहले सब सेक्शन 1 के 4 क्लोज थे, clause A, clause B, clause C, clause D.
अब जी क्लोज डी को ओमिट कर दिया गया और इस क्लोज डी को उठा के एक नया सबसेक्शन बना दिया, सबसेक्शन वन ए, राइट। तो पहले एक बार पढ़ लेते हैं। Supply includes all forms of supply of goods और सर्विसेज और बोथ। अब ध्यान से, ये एक इंक्लूसिव डेफिनेशन है। इन्होंने कहा कि हम जो नीचे दे रहे हैं list A B C, D तो ओमिट कर दिया गया क्योंकि डी को क्या बना दिया गया है, सबसेक्शन वन ए। तो इन्होंने कहा जी जो हम नीचे लिस्ट दे रहे हैं ये एक इंक्लूसिव लिस्ट है, एग्जॉस्टिव नहीं है, राइट। तो हम तो आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या-क्या सप्लाई में इंक्लूडेड है, ये तो है ही है जो हम यहाँ पर बता रहे हैं, उसके अलावा और भी आइटम सप्लाई में कंसीडर की जा सकती है depending upon case to case. Exhaustive list नहीं है, इंक्लूसिव लिस्ट है। All forms of supply of goods और सर्विसेज और both such as sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease और डिस्पोजल। तो इन्होंने कहा कि आप अगर किसी को कुछ सेल करते हैं सप्लाई कंसीडर किया जाएगा, आपने सामने वाले को सप्लाई किया है। कुछ ट्रांसफ़र करते हैं चाहे in the form of gift या किसी भी फॉर्म में, चाहे आपने सामने वाले को सेल किया है इसलिए ट्रांसफ़र किया है, गिफ्ट किया है इसलिए ट्रांसफ़र किया है, किसी भी फॉर्म में सप्लाई कंसीडर किया जाएगा। बार्टर, एक चीज़ के बदले दूसरी चीज़ सप्लाई कंसीडर किया जाएगा। एक्सचेंज, लाइसेंस पे दिया है सामने वाले को कुछ तो भी सप्लाई कंसीडर किया जाएगा। अपनी जगह रेंटल या लीज पर दी गई है, रेंट पे या लीज पे दी गई है, तो मान के चला जाएगा आपने सामने वाले को सप्लाई किया है, चाहे आपने अपना घर लीज पे दिया है, रेंट पे दिया है, तो घर आपने सप्लाई नहीं किया लेकिन घर में रहने की फैसिलिटी तो आपने सप्लाई की है, तो मतलब सप्लाई ऑफ सर्विसेज कंसीडर किया जाएगा। और डिस्पोजल, अगेन ये भी इंक्लूसिव लिस्ट है, sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease, disposal, ये भी इंक्लूसिव है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, सच एज, जैसे कि, एग्जॉस्टिव नहीं है, राइट। तो इन्होंने तो एक हिंट दिया है कि जी इन इस इस टाइप की ट्रांजैक्शन को, इस इस टाइप की एक्टिविटी को सप्लाई कंसीडर किया जा सकता है। इवन डिस्पोजल को भी सप्लाई कंसीडर किया जाएगा। डिस्पोजल का मतलब कि आपने अपनी एसेट्स को डिस्पोज कर दिया है, लेट्स से आपने अपनी एसेट को आग लगा दी है या आपकी एसेट में आग लग गई है और आपको उस एसेट के बदले इंश्योरेंस कंपनी से पैसे मिलते हैं, तो मान के चला जाएगा कि भैया आपने अपनी एसेट इंश्योरेंस कंपनी को सप्लाई कर दी है, राइट। या फिर आपकी एसेट पुरानी हो गई है, करंटली यूजफुल नहीं रही, आपने कबाड़ी को बेच दिया है, मान के चला जाएगा भैया आपने अपनी एसेट कबाड़ी को ट्रांसफ़र कर दिया, सप्लाई कर दिया है, ठीक है जी।
Made or agreed to be made, made or agreed to be made, तो जी चाहे प्रेजेंट ट्रांजैक्शन है या फिर present agreement for future transaction है, for a consideration by a person in the course or furtherance of the business. तो जी ये जो क्लोज ए है इसके अंदर क्या क्या एसेंशियल्स है। पहले तो इन्होंने बताया type of transaction, sale, transfer, barter, licence, ये सारी चीज़ें। फिर इन्होंने कहा कि भैया चाहे वो करंट, प्रेजेंट या फिर फ्यूचर हो सकता है। फिर ये दूसरा पहली चीज़। फिर तीसरी चीज़ इन्होंने कहा फॉर अ कंसीडरेशन, अगर आप ट्रांसफ़र करते हैं, सेल करते हैं, एक्सचेंज करते हैं, लाइसेंस पे देते हैं फॉर अ कंसिडरेशन, तभी क्लोज ए में कवर हो रही है। और वो भी कब, इन द कोर्स ऑफ और for the furtherance of the business. अब भैया मैं बिजनेस करता हूँ, लेट से मैं आपको कोचिंग प्रोवाइड करता हूँ, मैं लैपटॉप्स यूज़ करता हूँ, मैं digital pen, digital pad use करता हूँ। अच्छा, मैं अपना लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ, पुराना हो गया है, मुझे लैपटॉप को रिप्लेस करना है, तो मैं पुराना लैपटॉप सेल कर रहा हूँ, एक तरह से मान के चलिए मैं कबाड़ी को दे रहा हूँ पुराना लैपटॉप। अब लो मान के चल रहा है that is for the furtherance of the business, that is in the course of the business, या तो in the course of the business या फिर for the furtherance of the business. मैंने अपना पुराना लैपटॉप डिस्पोज ऑफ किया है, डिस्पोजल, डिस्पोज ऑफ किया है, तो भैया इवन इसको भी सप्लाई में कंसीडर किया जाएगा, चाहे एक्चुअल में मैंने उसको अपने बिजनेस में सेल नहीं किया, मैंने डिस्पोज ऑफ किया है, कबाड़ी को दिया है, बिजनेस में सेल नहीं किया, राइट, लेकिन फिर भी उसे सप्लाई कंसीडर किया जाएगा। फिर जी क्लोज बी क्या कह रहा है, इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज। ध्यान से देखिए यहाँ पर इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज वर्ड लिखा हुआ है, मतलब गुड्स क्लोज बी में कवर नहीं किए गए। अगर हम सर्विसेज इंपोर्ट कर रहे हैं फॉर अ कंसीडरेशन, चाहे वेदर और not in the course or furtherance of the business, and the activities specified in schedule 1 made or agreed to be made without a consideration. तो जो शेड्यूल 1 में एक्टिविटीज बताई गई है उनको डीम्ड सप्लाई। जब लॉ ने ही कह दिया कि भैया जो शेड्यूल 1 में एक्टिविटी बताई गई है उसे सप्लाई कंसीडर किया जाएगा, तो डीम्ड सप्लाई सिंपल सी बात है, हमें वहाँ पर फाइंड आउट नहीं करना कि ये एक्टिविटी, ये ट्रांजैक्शन सप्लाई है या नहीं है, डीम्ड सप्लाई। ठीक है, अब ध्यान से देखिए यहाँ पर हमारे पास अगर हम, अच्छा क्लोज डी क्या था, activities to be treated as supply of goods और supply of services as refer to in schedule 2।
तो जी यहाँ पर इसको ओमिट कर दिया गया और एक न्यू सबसेक्शन बना दिया गया, डीम्ड सप्लाई ऑफ गुड्स या डीम्ड सप्लाई ऑफ सर्विसेज। इन्होंने कहा कि शेड्यूल 2 में सीजीएसटी एक्ट की ही बात की जा रही है सारी, शेड्यूल 2 के सी-, सीजीएसटी एक्ट के शेड्यूल 2 में हम आपको लिस्ट देंगे और वहाँ बताएंगे कि किसको सप्लाई ऑफ गुड कंसीडर किया जाएगा, किसको सप्लाई ऑफ सर्विसेज कंसीडर किया जाएगा। सबसेक्शन 3 में भी तो यही बात कही जा रही थी ना कि भैया subject to the provisions of subsection 1, 1A and 2, government में on recommendation of the council specify by notification transactions that, that are to be treated as supply of goods and not the supply of service और supply of service and not the supply of goods. ठीक, यहाँ पर भी हमें लिस्ट दी गई, सबसेक्शन 1 में भी ऐसी ही लिस्ट दी गई कि भैया हम आपको लिस्ट दे रहे हैं, कहाँ दे रहे हैं, शेड्यूल 2 में दे रहे हैं, और लिस्ट के अकॉर्डिंग आपको पता चल जाएगा कि भाई इस केस को सप्लाई ऑफ सर्विस कंसीडर किया जाएगा, इस केस को सप्लाई ऑफ गुड्स कंसीडर किया जाएगा। ठीक, तो कुल मिला के कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि क्या सप्लाई ऑफ गुड्स है, क्या सप्लाई ऑफ सर्विस है। ठीक है जी, तो यहाँ पर सबसेक्शन 1 के मैं कहूँ हमारे पास कितने क्लोज है, 3 क्लोज है। यहाँ पर हमारे पास सिर्फ एक ही पॉइंट है जो किसको रेफर कर रहा है, शेड्यूल 2 को। सी किसको रेफर कर रहा है, शेड्यूल 1 को। आ जाइए जी, what is outside the scope of supply, कहता है जी एक्टिविटीज और ट्रांजैक्शन स्पेसिफाइड इन शेड्यूल 3। उसके अलावा क्या कहा गया, सच एक्टिविटीज और transactions undertaken by the central government या स्टेट गवर्नमेंट और any local authority in which they are engaged as public authorities. तो एज पब्लिक अथॉरिटी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट कोई एक्टिविटी करती है, स्टेट गवर्नमेंट कोई एक्टिविटी करती है या लोकल अथॉरिटी कोई एक्टिविटी करती है एज पब्लिक अथॉरिटी, राइट, तो उस एक्टिविटी को, उस ट्रांजैक्शन को सप्लाई कंसीडर नहीं किया जाएगा, मतलब जीएसटी एप्लीकेबल नहीं होगा। ठीक है जी, तो notwithstanding anything contained in subsection 1, these shall be treated neither as the supply of goods nor as the supply of services. Government या फिर local bodies as public authority.
ठीक है जी, अब ये एक बार चार्ट अपने माइंड में बिठा लीजिए, फिर एक एक पॉइंट को डिस्कस करते हैं। हम बात कर रहे हैं सेक्शन 7 की। सेक्शन 7 में हमारे पास चार सब सेक्शंस हो गए हैं, पहले तीन थे। Sub section 1, 1A, 2, 3। Sub section 1 पहले बता रहा है scope of the supply. Sub section 1A हमें क्या बता रहा है, कहता है भैया कुछ ट्रांजैक्शंस, कुछ एक्टिविटीज़ हम लोग दे रहे हैं जिसको आपको बताया जाएगा, जिसमें कि किसको सप्लाई ऑफ गुड्स कंसीडर किया जाएगा, किसको सप्लाई ऑफ सर्विसेज कंसीडर किया जाएगा। फिर जी सब सेक्शन 2 में बता रहा है what is not within the scope of the supply, means what is outside the scope of the supply. तो जी शेड्यूल 3 रेफर करने को कहा गया कि यहाँ पर आपको लिस्ट दे रखी है, आइटम्स दे रखे हैं, राइट, ट्रांजैक्शंस, एक्टिविटीज़ जिनको सप्लाई कंसीडर नहीं किया जाएगा। उसके अलावा कोई भी एक्टिविटी गवर्नमेंट करती है या लोकल बॉडी करती है एज पब्लिक अथॉरिटीज़, तो भैया ये उनका काम है, उनका कर्तव्य है, उनका फ़र्ज़ है, इसको सप्लाई कंसीडर नहीं किया जाएगा और ऐसे काम पर जीएसटी एप्लीकेबल नहीं होगा। फिर सब सेक्शन 3 ने हमें कहा जी ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी एक्टिविटीज़ या transactions in consultation with the GST council कि भाई किस स्पेसिफिक एक्टिविटी को सप्लाई ऑफ गुड्स कंसीडर किया जाएगा, सप्लाई ऑफ सर्विस कंसीडर नहीं किया जाएगा, सप्लाई ऑफ सर्विस कंसीडर किया जाएगा, सप्लाई ऑफ गुड्स कंसीडर नहीं किया जाएगा। ठीक है जी, अब ध्यान से देखिएगा, एक एक टर्म को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले supplies covered under section 7 subsection 1 clause A. Every form of supply, every form, यहाँ फॉर्म क्या इन्होंने रेफर करी, such as sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease, disposal और any other form whatsoever by whatever name. ठीक, वेदर रिलेटेड टू गुड्स और सर्विसेज, क्लोज ए में गुड्स और सर्विसेज दोनों को कवर किया गया है और बोथ। मेड और एग्रीड टू बी मेड, मतलब प्रेजेंट या फ्यूचर, सप्लाई प्रेजेंट में होगी या फ्यूचर में होगी, दोनों कवर किया गया है। इसका मतलब आप मेरे पास आते हो कि सर कोचिंग लेनी है, मैं कहता हूँ करंट बैच चल रहा है, नेक्स्ट बैच तो 2 महीने बाद स्टार्ट होगा। अगर आप करंट बैच के लिए एडमिशन ले लेते हैं तो मेड मतलब करंट सप्लाई ऑफ सर्विसेज। अगर आप एडवांस दे जाते हैं मुझे नेक्स्ट बैच के लिए तो एग्रीड टू बी मेड मतलब फ्यूचर सप्लाई ऑफ सर्विसेज, जिसके लिए आप मुझे आज एडवांस दे रहे हैं, क्या उस एडवांस के ऊपर भी जीएसटी एप्लीकेबल है? द आंसर इज यस। इन्होंने इसीलिए लिखा है मेड और एग्रीड टू बी मेड। तो चाहे फ्यूचर ट्रांजैक्शन के लिए आज आप एडवांस दे रहे हैं उसके ऊपर भी जीएसटी एप्लीकेबल है। ठीक है, तो अगर आपसे मैं एडवांस ले रहा हूँ लेट से 10,000 रुपीज़ और 18 परसेंट जी एस टी एप्लीकेबल। मैंने कहा जी टोटल फीस है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, अगर एडमिशन लेना है तो अभी आप टेन थाउजेंड रुपीज़ मुझे दे दीजिए, बाकी फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ जब बैच स्टार्ट होगा तब देना। तो ये टेन थाउजेंड की जब मैं आपको इनवॉइस बना के दूंगा तो भैया एटीन परसेंट जो जीएसटी एप्लीकेबल है इस टेन थाउजेंड पर भी मैं लगाऊंगा और ये जीएसटी गवर्नमेंट के पास जाएगी, सीधी सी बात, ठीक। तो मेड और एग्रीड टू बी मेड पहली चीज़। फॉर कंसिडरेशन, तो यहाँ पर अगर हम क्लोज ए की बात करें तो कहते हैं सिर्फ उन्हीं एक्टिविटीज़ को, उन्हीं ट्रांजैक्शंस को यहाँ पर कवर किया जा सकता है विच इज़ फॉर कंसीडरेशन। और तीसरी कंडीशन क्या है, इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ द बिजनेस। तो in the course of the business, business करते हुए, या for the furtherance of the business, business को बढ़ाने के लिए अगर कोई एक्टिविटी या ट्रांजैक्शन की जा रही है फॉर कंसिडरेशन, तो भैया वो सप्लाई की डेफिनेशन में कवर हो रही है, ठीक है जी। Even advance paid for future supply, मतलब supply agreed to be made in the future of goods और सर्विसेज और both is also liable to GST. Clear है। अब जी अगर हम बी की बात करते हैं, क्लोज बी के अंदर क्या कवर किया गया था, कहता है सिर्फ सर्विसेज को, गुड्स को कवर नहीं किया गया था। इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज, तो here goods are not covered. Import of services for a consideration whether और not in the course और फर्दरेंस ऑफ द बिजनेस। अब यहां पर ए में क्या था कि सिर्फ तभी कवर होगा, यहां पर ए में, क्लोज ए में, जब इन द कोर्स और for the furtherance of business हो। क्लोज बी में कहा अगर आप सर्विसेज इंपोर्ट कर रहे हैं फॉर कंसिडरेशन तो कोई फर्क नहीं पड़ता whether it is for the business और नॉट। अगर पर्सनल पर्पस के लिए भी सर्विसेज इंपोर्ट कर रहे हैं बाय पेइंग कंसिडरेशन तो सप्लाई की डेफिनेशन में कंसीडर किया जाएगा, जीएसटी एप्लीकेबल होगा। इसका मतलब मैं एक घर बनवा रहा हूं, अब जी घर का डिजाइन मुझे अपने भाई से बनवाना है जो कि लेट से यूएसए में रहता है, तो मैं उससे कह रहा हूं भैया आप डिजाइन बनाकर दीजिए मेरे घर का, ठीक। तो मैं क्या कर रहा हूं, इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज, सिंपल सी बात, ठीक। या मैं उससे कंसल्टेंसी सर्विसेज ले रहा हूं जो मैंने बिल्डिंग बनवानी है उससे रिलेटेड। अब जी अगर मैं विदाउट कंसिडरेशन ले रहा हूं तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो सप्लाई कंसीडर नहीं की जाएगी पर्सनल पर्पस के लिए विदाउट कंसीडरेशन। देखिए अभी जो एग्जांपल ले रहा हूं मैं क्या ले रहा हूं, पर्सनल पर्पस के लिए प्लस विदाउट कंसीडरेशन।
तो सप्लाई नहीं है। लेकिन अगर मैं यूएसए से किसी से कंसल्टेंसी ले रहा हूँ बिल्डिंग बनाने के लिए, चाहे ये बिल्डिंग रेजिडेंशियल बिल्डिंग ही हो, तो जी पर्सनल पर्पस के लिए द आंसर इज़ यस। लेकिन अगर मैं सामने वाले को पे कर रहा हूँ, मतलब with consideration, for a consideration, तो सप्लाई की डेफिनेशन में आएगा। तो कोई फर्क नहीं पड़ता वेदर और not in the course of और फर्दरेंस ऑफ द बिजनेस। ठीक है जी। Thus, if any service is imported in India by any person for a consideration, such service shall be covered under the scope of supply even if the supply is for personal purpose. फिर जी सी ने क्या कहा था, क्लोज सी ने, कि भैया शेड्यूल 1 रेफर कीजिए। क्लोज सी ने क्या कहा था, शेड्यूल 1 रेफर कीजिए। और क्लोज सी ने कहा था शेड्यूल 1 में जो एक्टिविटीज दे रखी है वो विदाउट कंसीडरेशन भी सप्लाई की डेफिनेशन में कवर्ड होगी। कंसीडरेशन, ये दो इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, राइट। कहता है जी ए में कंसीडरेशन भी इंपॉर्टेंट है for the business, for furtherance of the business या in the course of the business, ये भी इंपॉर्टेंट है। क्लोज बी के अंदर कहता है जी कंसीडरेशन तो इंपॉर्टेंट है बट ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, it may be for the personal purpose, may be for the business. Clause C के अंदर कहता है जी कंसीडरेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, विदाउट कंसीडरेशन अगर एक्टिविटी हो रही है जो शेड्यूल 1 में बताई गई है तब भी सप्लाई कंसीडर की जाएगी, जीएसटी एप्लीकेबल होगा। क्या? परमानेंट ट्रांसफर और disposal of business assets where the input tax credit has been availed on such assets. अब ये कंसेप्ट को बड़े ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। इनपुट टैक्स क्रेडिट, इस कंसेप्ट को हमने अपनी प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था। कंसेप्ट क्या कहता है कि अगर मैं इनपुट परचेज करता हूँ चाहे गुड्स या सर्विसेज, इनपुट परचेज करता हूँ और इनपुट पे अगर मुझे टैक्स पे करना पड़ता है, जिसे मैं कहूँगा इनपुट टैक्स, राइट, तो इनपुट पे अगर मुझे कोई टैक्स पे करना पड़ता है तो उसका मुझे क्या मिल जाता है, क्रेडिट। मैं उसका क्रेडिट क्लेम कर सकता हूँ, ठीक। अब जी गवर्नमेंट मुझे ये क्रेडिट क्यों देती है, उसका भी मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि जी मैं गवर्नमेंट कहूँगा देखिए सौ रुपये का मैं इनपुट परचेज कर रहा हूँ, इसके ऊपर दस रुपये मुझे टैक्स पे करना पड़ रहा है। अब इसके अंदर मैं वैल्यू एडिशन करूँगा पचास रुपये की, तो टोटल मिलाकर ये प्रोडक्ट हो जाएगा एक सौ पचास का, जिसके ऊपर पंद्रह रुपये टैक्स बनता है। भैया ये सौ रुपये पे मैं ऑलरेडी टैक्स पे कर चुका हूँ, तो कायदे से मुझे सिर्फ पाँच रुपये और टैक्स पे करना चाहिए। तो ये दस रुपये का मुझे क्रेडिट दे दीजिए, जब सप्लाई करूँगा मैं तो बाकी का पाँच रुपये आपको टैक्स पे कर दूंगा, सिंपल सी बात है, राइट। तो बेसिकली गवर्नमेंट इसलिए हमें क्रेडिट देती है क्योंकि हम उस इनपुट को फॉर बिजनेस यूज़ कर रहे हैं। ध्यान से देखिए, क्रेडिट क्यों देती है गवर्नमेंट, कि जब इनपुट को फॉर बिजनेस, या आप कह सकते हो in business, in the course of business, right. और गवर्नमेंट को लगता है कि भैया हम उस चीज़ को यूज़ करेंगे और वैल्यू एडिशन करेंगे, और क्योंकि हम वैल्यू एडिशन करेंगे तो एक्स्ट्रा वैल्यू पर गवर्नमेंट को टैक्स मिलने वाला है। तो भैया जब एक्स्ट्रा वैल्यू मतलब एक सौ पचास रुपये पर गवर्नमेंट को टैक्स मिलेगा तो गवर्नमेंट कहती है ठीक है भैया इनपुट पे जो आप टैक्स पे कर रहे हो आप उसका क्रेडिट ले सकते हो, ठीक। गवर्नमेंट को किस चीज़ से मतलब है कि अगर एक सौ पचास रुपये की चीज़ मार्केट में जा रही है तो भैया दस परसेंट मान के चलते हैं for the sake of simplicity, although दस परसेंट जी एस टी का कोई रेट नहीं है। हमने फर्स्ट क्लास में देखा था फाइव परसेंट है, ट्वेल्व परसेंट है, एटीन परसेंट है, ट्वेंटी एट परसेंट है। उसके अलावा स्पेशल आइटम्स जैसे कि प्रीशियस मेटल के केस में थ्री परसेंट है। दस परसेंट जी एस टी का कोई रेट नहीं है, but for the sake of simplicity हम दस परसेंट मान के चलते हैं। गवर्नमेंट कहती है जी मुझे पंद्रह रुपये टैक्स से मतलब है। मैं गवर्नमेंट को कहा जी देखिए सौ रुपये जो मैंने इनपुट लिया था उसके ऊपर ऑलरेडी आपको दस रुपये का टैक्स मिल चुका है, ठीक। तो आप एक काम कीजिए ना, आप मेरा खाता बना दीजिए। क्या खाता बना दीजिए कि यहाँ पर जितना मैं टैक्स पे कर चुका हूँ उसका, और यहाँ पर जितनी मेरी टैक्स लाइबिलिटी है, At the end tax liability कितनी है? 15। कितना पे कर चुक-, कर चुका हूँ? 10। तो मैंने अपनी ये अकाउंट में नोट करवा लिया, मैं 10 रुपये पे कर चुका हूँ, बाकी के 5 रुपये मुझे और पे करने हैं। तो इसी को तुम कहेंगे कि एक तरह से मुझे क्रेडिट मिल गया, 10 रुपये मेरे अकाउंट में नोट कर लिए गए कि मैं ऑलरेडी ये टैक्स पे कर चुका हूँ, और जो मेरी फ्यूचर में लाइबिलिटी होगी टैक्स से रिलेटेड, मैं इस अमाउंट को यूज़ कर सकता हूँ उस लाइबिलिटी को सेट ऑफ करने के लिए। ठीक, इनपुट टैक्स क्रेडिट का सिंपल सा मतलब ये है। ठीक है जी, क्या ये क्रेडिट अल्टीमेट कंज्यूमर को मिलता है? कहता है जी जो अल्टीमेट कंज्यूमर है वो गुड्स या सर्विसेज क्या बिजनेस पर्पस के लिए यूज करता है? The answer is no. क्या वो कोई वैल्यू एडिशन करेगा? क्या वो गवर्नमेंट को ज़्यादा टैक्स दे सकता है? The answer is no. तो अल्टीमेट कंज्यूमर के लिए क्या इनपुट टैक्स क्रेडिट का कॉन्सेप्ट है? The answer is no. ठीक है, अब मान के चलते हैं कि जी मेरी एक मशीन है, मशीन क्या है? कैपिटल गुड। ठीक है, कैपिटल गुड कह लीजिए या कैपिटल इनपुट कह लीजिए। कैपिटल गुड या कैपिटल इनपुट का मतलब जो कि अल्टीमेट इनपुट नहीं होता बल्कि वो फिनिश गुड्स को क्रिएट करने में हेल्प करता है। ठीक, तो मशीन मैंने 1 लाख रुपए की परचेज करी, जिसके ऊपर मैंने लेट से 18,000 जीएसटी पे किया। अब क्योंकि ये मेरा इनपुट था तो जैसे ही मैंने जीएसटी पे किया मैंने अपने रिकॉर्ड्स में नोट करवा दिया कि लो जी मैंने ये टैक्स आपको पे किया है, तो इनपुट टैक्स क्रेडिट मैंने इस 18,000 का ले लिया। अब गवर्नमेंट ने मुझे क्यों दे दिया? क्योंकि मैंने बिजनेस के लिए यूज़ करना है। इससे मैं क्या करूँगा? फिनिश गुड्स बनाऊँगा, वैल्यू एडिशन करूँगा, फिर उस फिनिश गुड्स को आगे सेल करूँगा तो ज़्यादा वैल्यू के ऊपर टैक्स कलेक्ट करके गवर्नमेंट को दूंगा। सिंपल सी बात है, राइट। तो गवर्नमेंट ने मुझे इसका टैक्स क्रेडिट दे दिया। अब जी लेट से आफ्टर 2 इयर्स मैं इस मशीन को डिस्पोज ऑफ कर रहा हूँ। मुझे लगता है कि यार मशीन पुरानी हो गई है और एक्चुअल में टेक्नोलॉजी चेंज हो गई है, नई मशीन की रिक्वायरमेंट है, तो मैं इसको 50,000 रुपीज़ में सेल कर रहा हूँ।
अब यहाँ गवर्नमेंट कहेगी बेटा ये जो एक लाख के ऊपर आपको अठारह हज़ार रुपये जीएसटी पे करना था, आपने पे भी किया, लेकिन आपने इसका इनपुट टैक्स क्रेडिट ले लिया है, लेकिन अपने बिजनेस में आपने सिर्फ पचास हज़ार रुपये की वैल्यू यूज़ करी है और बाकी पचास हज़ार रुपये की वैल्यू आपने बिजनेस से बाहर निकाल दी। और हम इनपुट टैक्स क्रेडिट तब देते हैं जब आप एसेट को बिजनेस के अंदर यूज़ करते हैं, राइट। मतलब अगर आप ये पचास हज़ार रुपये की जो आपने पुरानी मशीन सेल कर दी, पचास हज़ार रुपये की एसेट बिजनेस से बाहर निकाल दी, तो ये बिजनेस के पर्पज़ से तो यूज़ हो ही नहीं रही, हम तो मान के चलेंगे ये आपने पर्सनल पर्पज़ के लिए यूज़ किया है। जो पचास हज़ार रुपये आपने बिजनेस पर्पज़ के लिए यूज़ किया है उसके ऊपर आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलना चाहिए, लेकिन जो वैल्यू आपने बिजनेस से बाहर निकाल दी उसके ऊपर आपको कोई इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलना चाहिए। लेकिन आप तो ऑलरेडी ले चुके हो, आप तो ऑलरेडी इनपुट टैक्स क्रेडिट ले चुके हो और हो सकता है इसको आप यूज़ भी कर चुके हो। हो सकता है इसको आप ऑलरेडी यूज़ भी कर चुके हो। तो भैया एक काम करो, ये जो आपने वैल्यू अपनी बाहर निकाली है बिजनेस से, आप इसके ऊपर हमें क्या पे कर दीजिए, कितना बनेगा, आपको कितने का क्रेडिट मिला था, अट्ठारह हज़ार का, आपसे जीएसटी वापस ले ली जा रही है कितनी, नौ हज़ार रुपये। तो कायदे से आपको कितने का क्रेडिट रह गया आपका, नौ हज़ार रुपये का, जो कि जेन्युइन है क्योंकि आपने पचास हज़ार रुपये की वैल्यू के एसेट्स बिजनेस में यूज़ किया है जिसका आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलना चाहिए जो कि फिफ्टी परसेंट है। तो भैया जो आप बिजनेस से बाहर कर रहे हैं एसेट, उसके नाम का हमें जीएसटी दे दीजिए। कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है ये क्यों जीएसटी चार्ज किया जा रहा है? हम्म,
सर से समझ नहीं आया।
देखो बड़ी सिंपल सी बात है बाबू, इनपुट टैक्स क्रेडिट क्यों दिया जाता है? मैं ये कह रहा हूं कि गवर्नमेंट को टैक्स चाहिए किस पे?
टैक्स ऑन वैल्यू एडिशन। ठीक, अब बिजनेस के अंदर चेन चलती है, जैसे कि मैन्युफैक्चरर या प्रोड्यूसर है, उससे गुड्स होलसेलर ने परचेज किया, होलसेलर से गुड्स रिटेलर ने परचेज किया, रिटेलर से अल्टीमेट कंज्यूमर के पास गया। तो क्या यहाँ पर हमारी चेन खत्म हो गई? The answer is no. क्या यहाँ पर चेन खत्म हो गई? The answer is no. क्या यहाँ पर चेन खत्म हो गई? The answer is no. Manufacturer या प्रोड्यूसर ने सौ रुपये का गुड्स मैन्युफैक्चर किया या प्रोड्यूस किया, उसके ऊपर पचास रुपये की वैल्यू एडिशन करी, होलसेलर ने अपना मार्जिन रखा, तो वो चीज़ डेढ़ सौ रुपये की हो गई। जब रिटेलर के पास डेढ़ सौ रुपये की पहुंची तो रिटेलर ने भी अपने पचास रुपये रखे, तो वो चीज़ दो सौ रुपये की हो गई और अल्टीमेट कंज्यूमर को वो चीज़ कितने की जा रही है? दो सौ रुपये की। गवर्नमेंट कहती है कि भैया मुझे तो हर स्टेज पर टैक्स चाहिए, तो लाओ जी यहाँ पर भी टैक्स दे दो, कितना? एटीन परसेंट या ten percent for the sake of simplicity, कितना दे दो जी? दस रुपये। अच्छा यहाँ पर कॉस्ट क्या है? सौ रुपये की मैंने चीज़ ली थी, पचास रुपये अपनी वैल्यू एडिशन कर दी, तो कितना हो गया? गवर्नमेंट कह रही है लाओ जी यहाँ पर भी मुझे टैक्स दे दो, कितना? फिर यहाँ पर कॉस्ट क्या रही? एक सौ पचास रुपये की रिटेलर ने परचेज की थी, पचास रुपये अपना मार्जिन ऐड किया, तो भैया कॉस्ट कितनी हो गई, मतलब सेल प्राइस क्या हो गई? गवर्नमेंट का लाओ जी इसका भी टैक्स दे दो मुझे। तो भैया हम गवर्नमेंट के पास जाएंगे कि भैया टोटल वैल्यू एडिशन पे तो टैक्स लोगे, टोटल वैल्यू एडिशन कितनी हुई है पूरी चेन में? दो सौ रुपये की, तो बीस रुपये ही तो टैक्स लोगे। ऐसा थोड़ी ना है कि पहले स्टेज पे दस रुपये टैक्स ले लिया, अगले स्टेज पे पंद्रह रुपये टैक्स ले लिया, फिर अगले स्टेज पे बीस रुपये टैक्स ले लिया टेन परसेंट के अकॉर्डिंग। ऐसे तो वैल्यू एडिशन तो ये दो सौ रुपये की आपने टैक्स अगर सारा टैक्स कंसिडर किया जाए तो टैक्स कितना ले लिया गवर्नमेंट ने? तो ये टेन परसेंट टैक्स कहाँ रहा? ये तो ट्वेंटी परसेंट से भी ज़्यादा हो गया टैक्स। तो इसका क्या सॉल्यूशन हो कि भैया जितना गवर्नमेंट को टैक्स चला गया इस चेन में वो नोट कर लिया जाए। तो जी ये टैक्स दस रुपये का किसने दिया? होलसेलर ने परचेज किया था मैन्युफैक्चरर से, दस रुपये का टैक्स होलसेलर की जेब से गया। होलसेलर को आउटपुट पे टैक्स पे करना है पंद्रह रुपये का। होलसेलर कहेगा जी मैं दस रुपये का ऑलरेडी पे कर चुका हूँ। टोटल वैल्यू एडिशन कितनी है मेरे स्टेज तक, मेरे एंड तक? एक सौ पचास रुपये की, जिस पे पंद्रह रुपये टैक्स बनता है, मैं दस रुपये ऑलरेडी पे कर चुका हूँ। ठीक है, गवर्नमेंट कहेगी चलो आप पाँच रुपये पे कर दो। ध्यान से देखिएगा, दस रुपये आप ऑलरेडी पे कर चुके हो, पाँच रुपये और पे कर दो। फिर जी जो ये आर है जिसने पंद्रह रुपये का टैक्स पे किया है, जिसमें से दस रुपये मैंने अपने पास रख लिए क्योंकि मैं ऑलरेडी टैक्स पे कर चुका था, और पाँच रुपये गवर्नमेंट को दे दिए। अब जी इसका आउटपुट दो सौ रुपये का, गवर्नमेंट कहेगी बीस रुपये टैक्स दो, आर कहेगा कि मैं ऑलरेडी पंद्रह रुपये दे चुका हूँ, ये देखिए इनवॉइस। गवर्नमेंट कहेगी ठीक है आपका हिस्सा आ चुका है हमारे पास, दस रुपये यहाँ से आ चुका है, पाँच रुपये यहाँ से आ चुका है, आप पाँच रुपये और दे दो। तो भैया ये बीस रुपये देने हैं, पंद्रह रुपये अपना क्रेडिट बुक करवा देगा गवर्नमेंट के पास और पाँच रुपये और दे देगा। टोटल मिला के कितना जाएगा। लेकिन अगर मान के चलो आर जो चीज़ एक सौ पचास रुपये की परचेज कर रहा है, बिजनेस में यूज़ नहीं कर रहा, और ये एक सौ पचास रुपये की चीज़ लेकर घर चला गया पर्सनल कंजम्पशन के लिए, पर्सनल यूज़ के लिए, तो भैया यहाँ पर ही सीक्वेंस खत्म हो गई वैल्यू एडिशन की। अब आगे तो वैल्यू एडिशन हो नहीं रही। आर ने अगर इस एक सौ पचास रुपये के ऊपर जो टैक्स पे किया था पंद्रह रुपये का, अगर आर ने उसका क्रेडिट ले लिया तो ध्यान से देखिए, अगर आर ने ये पंद्रह रुपये का क्रेडिट ले लिया और गवर्नमेंट को बीस रुपये टैक्स नहीं दिए, बीस रुपये टैक्स क्यों नहीं देगा? क्योंकि आर इसे आगे बेच नहीं रहा, इनवॉइस जनरेट नहीं करेगा तो टैक्स क्यों देगा गवर्नमेंट को? तो भैया गवर्नमेंट ने आर को पंद्रह रुपये का क्रेडिट दे दिया और आर सामान को घर पर लेकर बैठ गया, तो गवर्नमेंट कहेगी क्रेडिट वापस दो मेरा, इस सामान के लिए you are the ultimate consumer. और अल्टीमेट कंज्यूमर, अगर मैं बर्गर खाने जाता हूँ, मुझसे टैक्स लिया जाता है, जीएसटी लिया जाता है, तो मुझे थोड़ा ना जीएसटी रिफंड हो सकता है, क्योंकि मैं तो पर्सनल पर्पस के लिए यूज़ कर रहा हूँ उसे। तो गवर्नमेंट कहेगी पंद्रह रुपये वापस दो, पंद्रह रुपये वापस दो, तो वही पंद्रह रुपये वापस मांगे जा रहे हैं। अगर आप परमानेंटली, कहता है परमानेंट ट्रांसफर या disposal of business asset where input tax credit has been availed on such asset, तो गवर्नमेंट क्या कहेगी, भैया हमारा अगर आपने इनपुट टैक्स क्रेडिट लिया है तो वापस कीजिए, क्योंकि अब आप उस चीज़ को बिजनेस में यूज़ नहीं कर रहे, और बिजनेस में यूज़ नहीं कर रहे तो वैल्यू एडिशन कैसे करोगे? वैल्यू एडिशन नहीं करोगे तो फिर आउटपुट टैक्स कहाँ दोगे आप हमें? आर को आउटपुट टैक्स पे ही नहीं करना। जब आर को आउटपुट टैक्स पे ही नहीं करना तो गवर्नमेंट आर को टैक्स क्रेडिट क्यों देगी, इनपुट टैक्स क्रेडिट क्यों देगी? बात समझ में आ रही है? और अगर R already input tax credit ले चुका है तो गवर्नमेंट कहेगी मेरा वापस दो। समझ रहे हो?
सर किसी एसेट पे अगर हमने इन वो टैक्स क्रेडिट ले लिया तो फिर हम वो एसेट सेल नहीं कर सकते।
वो एसेट अपने पर्सनल पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते। हम ये नहीं कह रहे सेल नहीं कर सकते, अगर ये सेल करता तो एक इनवॉइस जनरेट करता दो सौ रुपये की लेट से, उस इनवॉइस के ऊपर वो फिर लिखता जीएसटी कितना टेन परसेंट ट्वेंटी रुपीज़, तो भैया वो बीस रुपये गवर्नमेंट के पास जाने चाहिए थे। आर कहता जी पंद्रह रुपये ऑलरेडी दे चुका हूँ तो पाँच रुपये और लीजिए, तो गवर्नमेंट के पास दस रुपये यहाँ पर, पाँच रुपये यहाँ पर, पाँच रुपये यहाँ पर, बीस रुपये टैक्स चला गया और गवर्नमेंट के पास दो सौ रुपये की वैल्यू पर बीस रुपये ही टैक्स जाना चाहिए था दस परसेंट के अकॉर्डिंग। लेकिन अगर आर इसे बिजनेस में यूज़ नहीं कर रहा, बिजनेस का मतलब नो इनवॉइस, सिंपल सी बात, आर इसे बिजनेस पर्पस के लिए यूज़ नहीं कर रहा, अपने पर्सनल पर्पस के लिए घर ले गया, इनवॉइस इनवॉइस जनरेट ही नहीं हुई। जब इनवॉइस जनरेट ही नहीं हुई तो नो इनवॉइस का मतलब नो टैक्स लाइबिलिटी। अब आर को कोई टैक्स पे ही नहीं करना इस वैल्यू पर, तो गवर्नमेंट कहेगी फिर आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट क्यों दे। इनपुट टैक्स क्रेडिट तो इसलिए दिया जाता है ना कि आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी से इनपुट टैक्स को सेट ऑफ किया जा सके, डबल टैक्सेशन ना हो। चलो सिर्फ दो ही लेके चलते हैं, एक होलसेलर और एक रिटेलर। होलसेलर ने सौ रुपये की चीज़ बेची रिटेलर को, ठीक है, जीएसटी मान के चलते हैं टेन परसेंट, तो इनवॉइस बन गया एक सौ दस रुपये का। अब आर के लिए जो सामान है सौ रुपये का प्लस दस रुपये का है, ये सौ रुपये क्या है प्राइस और ये दस रुपये क्या है इनपुट। किसके लिए होता है? बिजनेसमैन के लिए होता है। मेरे लिए इनपुट थोड़ी ना, आपके लिए इनपुट थोड़ी ना बर्गर, बिजनेसमैन के लिए इनपुट है, इसीलिए तो इनपुट बोल रहे हैं। आर इसी चीज़ को आगे बेचता है कंज्यूमर को, तो आर अपना मार्जिन रख लेगा लेट से पचास रुपये का, और आर उसे कितने का बेच रहा है? ये इनवॉइस बन गई, किसको जाएगी इनवॉइस? कंज्यूमर को, ठीक। अब कंज्यूमर से टैक्स भी तो लिया जाएगा, तो भैया कितना टैक्स लिया जाएगा? पंद्रह परसेंट। गवर्नमेंट तो मान के चल रही है ना कि जब आर जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो जब भी सामान बेचेगा उस सामान के ऊपर जीएसटी तो चार्ज करेगा कंज्यूमर से। गवर्नमेंट ने आर के ऊपर लाइबिलिटी क्रिएट की हुई है, तो गवर्नमेंट तो मान के चल रही है कि भैया आर ने ये जीएसटी कंज्यूमर से ले ली। तो गवर्नमेंट तो आर को कहने वाली है ना, लाओ जी ये मुझे पंद्रह रुपये का टैक्स पे कीजिए, राइट। तो टोटल मिला के जो इनवॉइस बनेगी कितने की बनेगी, 165 की। कंज्यूमर के पास ये इनवॉइस चली जाएगी, ख़त्म। अब ये इनपुट टैक्स था और ये क्या है, आउटपुट टैक्स। इनपुट पे जो टैक्स पे करना पड़ा इनपुट टैक्स, आउटपुट पे जो टैक्स पे करना पड़ेगा वो आउटपुट टैक्स, ठीक। तो गवर्नमेंट आर के पास आएगी, लाओ जी ये आपने डेढ़ सौ रुपये का सामान बेचा है जिस पे पंद्रह रुपये जीएसटी बनती है, लाओ जी मुझे ये पंद्रह रुपये की जीएसटी दीजिए। अगर आर की जेब से पंद्रह रुपये की जीएसटी चली गई तो आर के साथ तो गलत हो गया ना, वो कहेगा दस रुपये तो मैं इनपुट पे भी दे चुका हूँ, पंद्रह रुपये आप अभी भी मुझसे मांग रहे हैं। टोटल मिला के एक सौ पचास रुपये की चीज़ है जिस पे टोटल पंद्रह रुपये का टैक्स बनता है, दस रुपये मैं ऑलरेडी इनपुट पे दे चुका हूँ, तो जो मैं इनपुट पे दे चुका हूँ उसको सेट ऑफ कीजिए ना आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी से। जब सेट ऑफ किया जाएगा तभी तो एक्चुअल में लाइबिलिटी सामने आएगी। तो अब आर की जेब से दस रुपये इनपुट के टाइम पर चले गए थे, पाँच रुपये आर अब दे देगा, टोटल मिला के आर को पंद्रह रुपये देने या पंद्रह रुपये हो गए पूरे उसके। जो कंज्यूमर से पंद्रह रुपये टैक्स के नाम के लिए थे उसमें से दस रुपये आर अपने पास रख लेगा, पाँच रुपये गवर्नमेंट को दे देगा, क्योंकि दस रुपये ऑलरेडी आर गवर्नमेंट को दे चुका है in the form of tax. कैसे? होल सेलर को दे दिए थे और होल सेलर ने गवर्नमेंट के पास डिपॉजिट करवा दिए थे। पहले ये देखिए, ये कंसेप्ट क्लियर है।
Yes sir.
अगर आर सामान को आगे बेचेगा ही नहीं, बिजनेस के लिए यूज ही नहीं करेगा, तो क्या ये सारी चीजें होगी? क्या ये सारी चीजें होगी? जब ये सारी चीजें होगी ही नहीं, मतलब जब आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी ही नहीं होगी तो आर को इनपुट टैक्स क्रेडिट क्यों मिलेगा? गवर्नमेंट ये इनपुट टैक्स क्रेडिट क्यों देगी? आर को इनपुट टैक्स क्रेडिट देने का मतलब क्या हो गया इस केस में कि आर इस पैसे को, इस इनपुट टैक्स क्रेडिट को यूटिलाइज कर सकता है कहीं भी। अगर यूटिलाइज कर सकता है to pay tax liability, तो गवर्नमेंट के पास कौन सा टैक्स गया? गवर्नमेंट के पास दस रुपये टैक्स दिया था, गवर्नमेंट ने इसको इनपुट टैक्स क्रेडिट दे दिया। आर इस सामान के ऊपर कोई वैल्यू एडिशन नहीं कर रहा, आगे कोई इनवॉइस जनरेट नहीं कर रहा, तो गवर्नमेंट के पास आगे तो कोई टैक्स जाना नहीं। और जो गया था इस सौ रुपये पे उसका भी अगर गवर्नमेंट क्रेडिट दे देगी तो गवर्नमेंट के पास इस ट्रांजैक्शन का कौन सा टैक्स गया? बात समझ रहे हैं? अगर कोई आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी ही नहीं है तो कोई इनपुट टैक्स क्रेडिट क्यों मिलेगा? तो अगर आप एसेट को बिजनेस से बाहर कर देते हैं तो और उस एसेट के नाम का आप इनपुट टैक्स क्रेडिट ले चुके, अगर बाई चांस ये क्रेडिट ले चुके, तो गवर्नमेंट यही तो कहेगी कि भैया इस ट्रांजैक्शन पे जो दस रुपये का टैक्स हमें मिलना चाहिए था हमें मिला भी, लेकिन उसका आपने क्रेडिट ले लिया। जब आपने क्रेडिट ले लिया तो एक तरह से हमें ये नहीं मिला, और आपने एसेट को बिजनेस में यूज़ भी नहीं किया, तो भैया आप इस एसेट को घर ले जाने से पहले हमें वो दस रुपये वापस दे दीजिए जिसका हमने आपको क्रेडिट दिया था। समझ रहे हैं बात?
Yes sir.
तो अगर सिंपल सा फंडा क्या है कि कोई भी बिजनेस एसेट है जिसका आप इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेल कर चुके हो, अगर उस बिजनेस एसेट को आप आउट ऑफ बिजनेस कर रहे हैं किसी भी वे में, कोई फर्क नहीं पड़ता, तो भैया जितनी वैल्यू आप आउट ऑफ बिजनेस कर रहे हैं उस वैल्यू के ऊपर आप ऑलरेडी अगर इनपुट टैक्स क्रेडिट ले चुके हैं तो भैया वो टैक्सेबल है। मतलब दोबारा से एक बार ताकि चीज़ें क्लियर हो जाए। सौ रुपये की चीज़ जब आर ने परचेज की थी तब आर ने दस रुपये का जीएसटी दिया था। गवर्नमेंट खुश थी कि मार्केट में सौ रुपये की चीज़ बिकी है जिसके ऊपर दस रुपये गवर्नमेंट को जीएसटी मिलना चाहिए, गवर्नमेंट को दस रुपये जीएसटी मिल गया, गवर्नमेंट खुश थी। आर ने गवर्नमेंट को कहा कि जी मैं इसे बिजनेस के लिए यूज़ करूँगा, तो जी जो सौ रुपये है उसके अंदर पचास रुपये की वैल्यू एडिशन करके मैं डेढ़ सौ रुपये का आगे बेचूंगा। गवर्नमेंट ने कहा ओहो, आर इसके ऊपर वैल्यू एडिशन करेगा तो हमें दस रुपये में खुश नहीं रहना, हमें तो पंद्रह रुपये का टैक्स चाहिए।
तो आर ने कहा पंद्रह रुपये का टैक्स मैं आपको दूंगा। गवर्नमेंट ने कहा चलो ठीक है, ये जो आपने टैक्स हमें दिया है ये टैक्स हम आपके अकाउंट में नोट कर लेते हैं, एक तरह से आपको इस टैक्स का क्या देते हैं, क्रेडिट। जब आपको ये आउटपुट पे टैक्स पे करना है, टैक्स लाइबिलिटी आपको पे करनी है, तो आप इस दस रुपये का क्रेडिट यूज़ कर सकते हैं ये पे के लिए, पे करने के लिए, बाकी कैश दे दीजिएगा। ठीक, तो आर ने कहा ठीक है जी, मैं आ, ये दस रुपये का क्रेडिट यूज़ कर लूँगा, बाकी मैं आपको कैश दे दूंगा। तो गवर्नमेंट के पास पंद्रह रुपये टैक्स चला जाएगा। ये कह के आर ने गवर्नमेंट से क्रेडिट ले लिया और उस एसेट को गवर्नमेंट आर ने यूज़ ही नहीं किया बिजनेस में। तो गवर्नमेंट के साथ तो धोखा हो गया ना, जो गवर्नमेंट को दस रुपये टैक्स जाना चाहिए था ये भी गवर्नमेंट के पास से चला गया आर के क्रेडिट में, आर के पास चला गया ना दस रुपये भी। अब आर इस दस रुपये को किसी और ट्रांजैक्शन पर टैक्स पे करने के लिए यूज़ कर सकता है ना, तो ये तो आर का फ्री का हो गया ना मामला, जो पहली ट्रांजैक्शन आर के लिए फ्री हो गई ना, नो टैक्स ट्रांजैक्शन हो गई। क्यों? दस रुपये आर ने टैक्स पे किया था, उसका क्रेडिट ले लिया और क्रेडिट लेने के बाद उस एसेट को बिजनेस में यूज़ भी नहीं किया। तो जब भी किसी भी बिजनेस एसेट को आप आउट ऑफ बिजनेस करते हैं तो उसकी वैल्यू पर जितना जीएसटी बनता है वो आपको पे करना पड़ेगा, अगर आपने उस एसेट के ऊपर इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेल किया है तो। क्लियर है कंसेप्ट?
Yes sir.
अगर क्लियर नहीं है तो मुझे खुल के बताइए कहाँ क्या दिक्कत आ रही है, भागने वाला काम नहीं है। अगर कोई भी चीज़ क्लियर नहीं है, कहीं दिमाग में कोई डाउट है तो खुल के बताइए कहाँ क्या डाउट आ रहा है।
सर सौ रुपए का तो इसने टैक्स पे कर दिया ना, तो उसका तो क्रेडिट मिल गया। अब ये आगे सेल तो कर नहीं रहा, तो इसने वैल्यू एडिशन इस पे किया नहीं, तो जब वैल्यू एडिशन हुआ नहीं तो वो टैक्स पाँच रुपए भी और एक्स्ट्रा क्यों पे करेगा, जो पंद्रह रुपए उसको टैक्स गवर्नमेंट देगी।
तो क्रेडिट क्यों देगी फिर गवर्नमेंट उसे? अगर पे कर दिया तो इसका ही ड्यूटी थी पे करना।
क्योंकि उसने दस रुपए पे कर दिए ना अपने जो
अगर आप बर्गर खाने जाओगे तो आप जीएसटी पे नहीं करोगे, अगर आप बर्गर खाने जाओगे जीएसटी पे नहीं करोगे तो क्या जीएसटी दोबारा मांग लोगे गवर्नमेंट से, वापस दीजिए मुझे?
नो।
तो आर अगर इसे बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज नहीं कर रहा तो आर खा गया ना इसे बर्गर समझ के। अगर आर इसे बर्गर समझ के खा गया तो जो गवर्नमेंट ने इसको क्रेडिट दिया था, या तो वो रिफंड करे गवर्नमेंट को क्रेडिट, अगर वो क्रेडिट ऑलरेडी यूज कर चुका है कहीं और तो फिर उसके नाम का दोबारा जीएसटी पे करे।
मतलब ये क्रेडिट हम कहीं और भी यूज कर सकते हैं।
आप बात, हाँ भाई, इस ट्रांजैक्शन के अलावा किसी और ट्रांजैक्शन के अंदर अगर उसकी टैक्स लाइबिलिटी बनती है तो उसके अकाउंट में तो क्रेडिट पड़ा है ना, उसके अकाउंट में तो क्रेडिट पड़ा है ना, वो उसे किसी और के मतलब किसी और टैक्स लाइबिलिटी को पे करने में यूज़ कर लेगा, किसी और ट्रांजैक्शन से टैक्स लाइबिलिटी को।
तो हमें टेन रुपीज।
भाई बड़ी सिंपल सी बात है, अगर आपने बर्गर परचेज किया है, उसके ऊपर जीएसटी पे करी है और आप वो बर्गर खा गए तो गवर्नमेंट आपको टैक्स वापस क्यों देगी? लेकिन अगर आप गवर्नमेंट को प्रॉमिस करते हैं जी सौ रुपये का बर्गर मैंने परचेज किया है, इसको मैं देखना डेढ़ सौ रुपये का बेचूँगी, तो गवर्नमेंट कहेगी जब आप बेचोगे तो आपकी टैक्स लाइबिलिटी बनेगी पंद्रह रुपये, तो दस रुपये आप ऑलरेडी पे कर चुके हो, हम आपके अकाउंट में नोट कर लेते हैं, सिर्फ पाँच रुपये और पे कर दीजिएगा। गवर्नमेंट यही तो कहेगी ना आपको, भाई सौ रुपये पे दस रुपये ऑलरेडी पे कर चुके हो, डेढ़ सौ रुपये का जब बेचोगे तो पंद्रह रुपये पूरे देने की ज़रूरत नहीं है, बस पाँच रुपये और पे कर दीजिएगा, बाकी जो आपने दस रुपये पहले पे किए थे उसका हम आपको क्रेडिट दे देते हैं और वो आप आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी से सेट ऑफ हो जाएगा। अगर आप गवर्नमेंट को पंद्रह रुपये नहीं दोगे और दस रुपये भी लेके खा गए तो आपका बर्गर तो टैक्स फ्री हो गया, गवर्नमेंट को उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं मिला। गवर्नमेंट कह रही है कि भैया आपकी मर्जी है, आप बर्गर को खा जाओ, हमें दस रुपये का टैक्स मिलना चाहिए तो हमें मिल गया, आपको उसके नाम का कोई क्रेडिट नहीं मिलेगा। अगर आप बर्गर को आगे बिजनेस पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हैं तो आपको आउटपुट के ऊपर टैक्स पे करना पड़ेगा, तो इनपुट पे जो टैक्स पे किया है उसका आपको क्रेडिट दे देंगे हम, बैलेंस आप कैश में दे दीजिएगा। इतनी सी तो बात है। गवर्नमेंट को किस चीज़ से मतलब है? टोटल वैल्यू एडिशन पे गवर्नमेंट को टैक्स मिलना चाहिए। तो टोटल वैल्यू एडिशन कितनी होगी? कहता है जो फाइनल स्टेज पे अल्टीमेट कंज्यूमर के पास जाएगा। अगर अल्टीमेट कंज्यूमर के पास कोई चीज़ दो सौ रुपये की जा रही है, गवर्नमेंट कहती है भैया मुझे इसके ऊपर जीएसटी चाहिए, सिंपल सी बात। लेट्स से टेन परसेंट अगर हम मान के चले तो मुझे बीस रुपये चाहिए। अब वो एक हाथ से होके जा रही है चीज़, चार हाथ से होके जा रही है, मुझे कोई मतलब नहीं है। हम अपने एग्जाम्पल में कह रहे हैं जी सौ रुपये मैन्युफैक्चरर ने मैन्युफैक्चर किया, फिर जी मतलब होलसेलर को दिया सौ रुपये का, होलसेलर ने रिटेलर को दिया डेढ़ सौ रुपये का, रिटेलर ने आगे सेल किया कंज्यूमर को दो सौ रुपये का, तो गवर्नमेंट को तो दो सौ रुपये पे बीस रुपये चाहिए, बात खत्म।
और हर स्टेज पर टैक्स लेगी गवर्नमेंट, ताकि कोई भी बीच में टैक्स इवेजन ना हो। तो यहाँ गवर्नमेंट ने दस रुपये टैक्स ले लिया, यहाँ गवर्नमेंट फिर आ गई, लाओ जी पंद्रह रुपये टैक्स। तो ये बंदा क्या बोलेगा, दस रुपये मैं दे तो चुका हूँ, पाँच रुपये और ले लो, मुझे दस रुपये मैं दे तो चुका हूँ, उसका मुझे क्या दे दो क्रेडिट, जिसको हम क्या बोल रहे हैं इनपुट टैक्स क्रेडिट, पाँच रुपये और ले लो। फिर ये जो बंदा दो सौ रुपये का बेचे, गवर्नमेंट फिर पहुँच जाएगी, लाओ जी बीस रुपये टैक्स। ये कहेगा पंद्रह रुपये मैं ऑलरेडी दे तो चुका हूँ, पाँच रुपये और ले लो। तो गवर्नमेंट को दस रुपये यहाँ से मिले, पाँच रुपये यहाँ से मिले, पाँच रुपये यहाँ से मिले, टोटल दो सौ रुपये की चीज़ मार्केट में गई, गवर्नमेंट को बीस रुपये मिल गया टैक्स। अगर ये बेचेगा ही नहीं तो गवर्नमेंट इससे टैक्स नहीं ले सकती। अगर गवर्नमेंट इससे टैक्स नहीं ले सकती तो गवर्नमेंट ये इनपुट टैक्स क्रेडिट क्यों देगी इसे? बात समझ में आ रही है? मैं एक ई कॉमर्स वेबसाइट पे जाता हूँ, वहाँ से मैं मेडिसिन्स परचेज करता हूँ। कितने की? वो मुझे कहते हैं जी आप प्रिविलेज्ड कस्टमर हैं, आपने एक हज़ार रुपये की मेडिसिन परचेज की है, हम आपको सौ रुपये के कूपन्स देते हैं, जैसे कि वन एम जी कैश बैक देता है। तो जी मुझे सौ रुपये का वन एम जी कैश मिला, जिसको मैं किस पर्पस के लिए यूज़ कर सकता हूँ? उस वेबसाइट पर मेडिसिन परचेज करने के लिए, उस वेबसाइट पर मेडिसिन परचेज करने के लिए। अगर मैं मेडिसिन परचेज नहीं करूँगा तो क्या मैं इसको किसी और वे में यूटिलाइज कर सकता हूँ? The answer is no. मैं उन्हें ये कहूँगा लाओ जी मुझे सौ रुपये कैश दे दो, वो क्या कहने वाले हैं, भैया मेडिसिन परचेज करने के लिए आपके वॉलेट के अंदर हमने सौ रुपये वन एम जी कैश ऐड कर दिया, जिससे आप मेडिसिन परचेज कर सकते हो। वो भी कब? जब आप न्यू मेडिसिन परचेज करेंगे तो इसका कुछ अमाउंट आप आने वाले बिल में सेट ऑफ कर सकते हो। तो ये एक तरह से सौ रुपये का मुझे क्या मिल गया, क्रेडिट। पर ये क्रेडिट किस काम का, अगर मैं दोबारा से उस वेबसाइट के ऊपर कोई बिजनेस के लिए जाऊंगा ही नहीं, कोई ट्रांजैक्शन करूंगा ही नहीं, ये पैसा यूं ही पड़ा रहेगा, राइट। लेकिन टैक्स के केस में क्या होता है, जब हमें क्रेडिट मिलता है जिसे हम आउटपुट पे यूटिलाइज कर सकते हैं, तो वन टू वन ट्रांजैक्शन का कंसेप्ट नहीं होता। आपके तीन लेजर बनते हैं, जीएसटी में आपके तीन लेजर्स बनते हैं जिसके बारे में आप आगे पढ़ेंगे। तो एक लेजर में जितना भी आप इनपुट पे टैक्स पे कर रहे हो आप नोट करवाते रहते हो गवर्नमेंट पे, देखो जी मेरी फैक्ट्री में इतना इनपुट आया है, मैंने इसके ऊपर इतना टैक्स पे किया है, लाओ जी इसका क्रेडिट दे दो। तो वो नोट होता रहेगा, डेढ़ सौ रुपये क्रेडिट इस ट्रांजैक्शन पे, दो सौ रुपये क्रेडिट फिर आपको मिल गया, पाँच सौ रुपये क्रेडिट फिर आपको मिल गया, दस हज़ार रुपये क्रेडिट फिर आपको मिल गया। टोटल मिला के आपका कितना इनपुट टैक्स क्रेडिट है ये नोट होता रहेगा। लेट्स से टोटल मिला के आपके पास पंद्रह हज़ार रुपये का इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल गया। तो ऐसा नहीं है वन टू वन ट्रांजैक्शन से ही सेट ऑफ होगा। कहता आउटपुट पे, किसी भी आउटपुट पे कितनी भी टैक्स लाइबिलिटी होगी आप इसमें से पे कर सकते हो, बाकी बची कैश में पे कर सकते हो। तो ऐसा पॉसिबल है ना कि इनपुट टैक्स क्रेडिट लेके आप खा गए, लेकिन उस सामान को बिजनेस में यूज़ करने की बजाय आपने पर्सनल पर्पज़ के लिए यूज़ कर लिया, है ना पॉसिबल ऐसा? तो गवर्नमेंट के पास तो टैक्स गया ही नहीं उस सामान के ऊपर, क्योंकि जो गया था उसका क्रेडिट ले लिया आपने और आगे गवर्नमेंट को टैक्स मिलना नहीं उस सामान पर। आ रहा है कुछ समझ में?
हाँ सर आ गया समझ।
तो परमानेंट ट्रांसफर और disposal of business assets where the input tax credit has been availed on such assets. ठीक, इसीलिए ऊपर क्या कहा गया कि इवन मेड विदाउट कंसीडरेशन, कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर जी सप्लाई ऑफ गुड्स या सर्विसेज और both between the related person और distinct persons as specified in section 25। तो कहाँ पर स्पेसिफाई किया गया है? रिलेटेड पर्सन को डिफाइन किया गया है सेक्शन 15 के अंदर और डिस्टिंक्ट पर्सन को डिफाइन किया गया सेक्शन 25 के अंदर। तो इन्होंने क्या कहा इस पॉइंट के अंदर, अगर कोई ट्रांजैक्शन हो रही है या फिर बिटवीन डिस्टिंक्ट पर्सन्स, तो भैया चाहे कंसीडरेशन इन्वॉल्व है या नहीं है ट्रांजैक्शन के अंदर, जीएसटी एप्लीकेबल है, सीधी सी बात। अब ये किस टाइप का एग्जाम्पल कह रहा है? कहता है मान के चलिए मेरी एक फैक्ट्री है हरियाणा में और दूसरी फैक्ट्री है मेरी दिल्ली में। हरियाणा वाली फैक्ट्री में रॉ मटेरियल प्रोड्यूस किया जाता है और दिल्ली वाली वाली फैक्ट्री के अंदर उसी रॉ मटेरियल को यूज़ करके फिनिश गुड्स बनाए जाते हैं।
दोनों ही मेरी फैक्ट्री है, पर क्योंकि ये हरियाणा में है तो इसका मुझे अलग से रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन होता है, राइट। तो मुझे हरियाणा वाली फैक्ट्री का अलग से रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, और क्योंकि ये दिल्ली के अंदर है तो इसका मुझे अलग से रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। अब मेरी ही एक फैक्ट्री से मेरी ही दूसरी फैक्ट्री को सामान जा रहा है, तो हो सकता है मैं दोनों फैक्ट्रीज को बिल्कुल सेपरेट एंटिटी लेके चलूं, दोनों के बिल्कुल क्लियर अकाउंट्स बनाऊं और दोनों फैक्ट्रीज का अपना अलग-अलग प्रॉफिट एंड लॉस कंसीडर करूं। या हो सकता है मैं ये सोचूं यार मेरी तो फैक्ट्री है, तो जब हरियाणा वाली फैक्ट्री से सामान जाएगा दिल्ली वाली फैक्ट्री में तो विदाउट कंसिडरेशन मैं भेजने लग रहा हूँ, कोई हिसाब किताब नहीं रख रहा, मैं सोच रहा हूँ मेरी ही तो फैक्ट्री है, राइट। तो मुझे तो अल्टीमेट आउटपुट से मतलब है, जो दिल्ली वाली फैक्ट्री से फिनिश गुड्स प्रोड्यूस होंगे वो मार्केट में कितने के बिकेंगे, मुझे तो उससे मतलब है, ठीक है। तो ये क्या है आपस में? डिस्टिंक्ट पर्सन। क्या ये आपस में? लो कहता है भैया ये दोनों डिस्टिंक्ट पर्सन हैं, चाहे लो कहता है भैया इस फैक्ट्री को अलग कंसीडर कीजिए, इस फैक्ट्री को अलग कंसीडर कीजिए, ये हरियाणा में है, ये दिल्ली के अंदर है, अगर इस फैक्ट्री से इस फैक्ट्री में सामान जा रहा है, चाहे इनवॉइस क्रिएट की जा रही है नहीं क्रिएट की जा रही, टैक्सेबल इवेंट है, जीएसटी इज पेएबल, ठीक है। तो इन्होंने किसके बारे में बात करी? डिस्टिंक्ट पर्सन के बारे में बात करी। इन्होंने किसके बारे में बात करी? रिलेटेड पर्सन्स के बारे में बात करी। आ जाइए जी, रिलेटेड पर्सन का मतलब क्या हुआ? जो लोग आपस में रिलेटेड है, राइट। तो जब रिलेटेड है तो पॉसिबल है कि भाई ट्रांजैक्शन विदाउट कंसिडरेशन हो रही है, पॉसिबल है बायसनेस आ जाए, पॉसिबल है चीज़ों को फेयरली कंसीडर ना किया जाए, आर्म्स लेंथ डिस्टेंस पे ट्रांजैक्शन ना की जाए, राइट। तो लॉ ने कहा कि भैया अगर रिलेटेड पर्सन्स के बीच में कोई ट्रांजैक्शन हो रही है in the furtherance of the business, right, in the course of the business या for the furtherance of the business, तो भैया चाहे कंसीडरेशन इन्वॉल्व है या नहीं है ट्रांजैक्शन के अंदर, उस ट्रांजैक्शन के ऊपर जीएसटी एप्लीकेबल है। अब जी रिलेटेड पर्सन का मतलब कहता है सच पर्सन सॉरी, हाँ जी, person shall be deemed to be the related persons if such persons are officers और directors of one another's business. तो जी दो बिजनेस है, दो लोग हैं ए और बी। ए बी का डायरेक्टर है बी के बिजनेस में, या ए बी के बिजनेस में ऑफिसर है, तो भैया इन दोनों को रिलेटेड पर्सन कंसीडर किया जाएगा और इन दोनों के बीच में अगर कोई ट्रांजैक्शन होती है तो लो मान के चलता है कि भैया क्योंकि ये लोग इतने क्लोज हैं, ए बी का बी की कंपनी में डायरेक्टर है या ए बी के कंपनी में ऑफिसर है, तो हो सकता है बायसनेस हो, हो सकता है कि अनफेयर प्राइस कंसीडर किए जाए। तो लोग कहते हैं भैया हम तो इस ट्रांजैक्शन को जीएसटी के पॉइंट ऑफ व्यू से सप्लाई कंसीडर करेंगे, चाहे कंसीडरेशन है या नहीं है। भाई बी क्या कहेगा कि यार ए मेरा डायरेक्टर है, मैंने तो इसे फ्री में लैपटॉप दे दिया, मैंने तो इसे फ्री में लैपटॉप दे दिया। अब हो सकता है फ्री में आज के टाइम में कोई किसी को कुछ नहीं देता, सिंपल सी बात है। अब बी ने दिखाया फ्री में ए को लैपटॉप दे दिया, लेकिन किसी और वे में ए से फेवर ले लिया। लोग कहता है भैया आपने फ्री में दिया है, आपकी मर्जी है, बट हम इसे प्रॉपर सप्लाई कंसीडर करेंगे कि आपने ए को लैपटॉप सप्लाई किया है जिसके ऊपर जीएसटी इज एप्लीकेबल। किस वैल्यू पर? कहता है जी हम वैल्यूएशन रूल्स इशू कर देंगे, उन रूल्स के अकॉर्डिंग आपको वैल्यूएशन करनी है और उस जो वैल्यू आएगी उसके ऊपर आपको जीएसटी पे करनी है। सिंपल सी बात, चाहे आप सामने वाले को फ्री में दो, चाहे लैपटॉप के साथ अपने घर में से कुछ और भी उठा के दे दो, हमें कोई मतलब नहीं है। ठीक है। अब जनरली क्या होता है कि जो रिलेटेड पर्सन्स होते हैं वो जनरली टैक्स ना पे करना पड़े, इस चक्कर में जानबूझ के ट्रांजैक्शन दिखा सकते हैं ना कि जी हमारे बीच में तो कोई कंसिडरेशन इन्वॉल्व ही नहीं है। तो लोगों ने कहा इवन विदाउट कंसिडरेशन अगर कोई ट्रांजैक्शन हुई है बिटवीन द रिलेटेड पर्सन्स तो हम उसे सप्लाई कंसीडर करेंगे, वैल्यूएशन रूल्स के अकॉर्डिंग वैल्यू निकाली जाएगी और उसके ऊपर जीएसटी इज पेएबल। हाँ जी, such persons are legally recognised partners in the business, such persons are employer and employee, या any person directly और indirectly owns, controls और holds 25% और more of the outstanding voting stock और शेयर्स और ऑफ बोथ ऑफ देम। एक बंदा ए जो बी के भी शेयर्स होल्ड कर रहा है, सी के भी शेयर्स होल्ड कर रहा है। ए और बी डायरेक्टली आपस में लिंक्ड नहीं है, मतलब बी और सी डायरेक्टली आपस में लिंक्ड नहीं है, लेकिन ए कहता है जी बी के भी शेयर्स होल्ड कर रहा है कितने, 25% और मोर, सी के भी शेयर्स होल्ड कर रहा है 25% और मोर। तो भैया ए तो इसमें भी सब्सटेंशियल इंटरेस्टेड है, इसमें भी सब्सटेंशियल इंटरेस्टेड है, और ए के थ्रू ये दोनों क्या है आपस में, related persons. One of them directly और indirectly controls the other, both of them directly और indirectly controlled by the third person, right. तो ऊपर बात की गई थी वोटिंग राइट्स की, शेयर्स की, राइट। नीचे बात की जा रही है कंट्रोल की। टुगेदर दे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कंट्रोल थर्ड पर्सन। बी भी सी को कंट्रोल कर रहा है, ए भी सी को, बी भी ए को कंट्रोल कर रहा है, सी भी ए को कंट्रोल कर रहा है, दोनों मिलकर ए को कंट्रोल कर रहे हैं, तो भी क्या आपस में related, they are members of the same family. Definition को एक बार दोबारा से ध्यान से देखिए। Such persons are the officers or directors of one another business. Such persons are legally recognized partners. Such persons are employer and employee, right? Such person directly or indirectly own any person, any person directly or indirectly owns, controls or holds 25% or more of outstanding voting stocks or shares of both of them. One of them directly indirectly control the other, both of them directly indirectly controlled by the third person. Together they directly or indirectly control a third person. They are the family members. Related persons के केस में लो मान के चलता है कि हो सकता है कंसीडरेशन शो ना की जाए, लेकिन ट्रांजैक्शन तो ट्रांजैक्शन है, तो इवन विदाउट ट्रांजैक्शन भी सप्लाई कंसीडर की जाएगी। वैल्यूएशन रूल्स के अकॉर्डिंग वैल्यू निकाली जाएगी जिसके ऊपर जीएसटी इज पेएबल। ठीक है। Further, persons who are associated in the business of another, किस वे में, as sole agent, as sole distributor, as sole consignor, उनको भी रिलेटेड ही कंसीडर किया जाएगा। तो ए बी के बिजनेस में सोल एजेंट है, सोल डिस्ट्रीब्यूटर है या सोल कंसाइनर है, तो भी ए और बी को रिलेटेड ही कंसीडर किया जाएगा। The supply of goods or services or both between the related or between the distinct person is taxable even if such supply is made without consideration. Distinct person को डिफाइन किया गया है सेक्शन 25 में, और डिस्टिंक्ट पर्सन का मैं आपको एग्जांपल दे चुका हूं।
मैंने आपको बताया कि अगर अलग-अलग स्टेट्स में मेरी बिजनेस एंटिटीज़ है तो हर स्टेट में मुझे अलग से रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, राइट। तो पॉसिबल है कि मेरे टू और मोर बिजनेस यूनिट्स हो within same state. In different states, ठीक है। अगर ये वाली सिनेरियो तो हर बिजनेस यूनिट के लिए अलग रजिस्ट्रेशन, हर स्टेट में अलग registration, registration in every state is required, ठीक है। तो मैं इंडिविजुअल तो एक ही हूं, मेरा पेन एक ही है और जहां भी मैं रजिस्टर करवाऊंगा मेरा ही पेन जाएगा। अगर विद इन द स्टेट भी दो या दो से ज़्यादा बिजनेस यूनिट्स हैं और मुझे अलग-अलग रजिस्ट्रेशन चाहिए हर बिजनेस यूनिट के लिए, तो पेन तो सेम जाएगा। तो डिस्टिंक्ट पर्सन का मतलब वो पर्सन्स जिनका रजिस्ट्रेशन तो जीएसटी में अलग है but based on same PAN, मतलब वो सारे बिजनेस यूनिट्स एक ही पर्सन के हैं, रजिस्ट्रेशन अलग-अलग है। लोग कहते हैं भैया उनको डिस्टिंक्ट कंसीडर करके चलो, एक कंसीडर मत करके चलो जब रजिस्ट्रेशन अलग-अलग करवाया है तो। A person who has obtained or is required to obtain more than one registration, whether in one state or union territory or more than one state or union territory, shall, in respect of each such registration, be treated as distinct persons for the purpose of this act. बताओ जी, यहाँ तक पहले ये बताओ कोई डाउट हो तो। अच्छा, यहाँ पर एक एग्जम्पशन दे दी गई, हमने नीचे देखा रिलेटेड पर्सन की डेफिनेशन में एम्प्लॉयर एम्प्लॉय भी आ रहे हैं, लेकिन यहाँ एग्जम्पशन दी गई कि भैया अगर पूरे साल में इन एग्रीगेट एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को पचास हजार रुपये तक के गिफ्ट देता है तो उसको फिर सप्लाई ऑफ गुड्स या सर्विसेज ट्रीट नहीं किया जाएगा, मतलब उसके ऊपर जीएसटी इज नॉट एप्लीकेबल। ठीक है, इन एग्रीगेट है ये fifty thousand in a financial year.
फिर जी supply of goods by a principal to his agent या फिर by agent to his principal. Principal agent को सप्लाई कर रहा है और एजेंट प्रिंसिपल के बिहाफ पर आगे दे रहा है, where agent undertakes to supply the goods on behalf of the principal. ठीक, एजेंट प्रिंसिपल को सप्लाई कर रहा है और एजेंट प्रिंसिपल के बिहाफ पर आगे से ले रहा है, राइट। तो ये बेसिकली एजेंट हो गया बाइंग एजेंट, नहीं सेलिंग एजेंट, और ये वाला एजेंट हो गया बाइंग एजेंट। तो कुल मिला के अगेन बात वही है, आपस में रिलेटेड है, एक दूसरे के बिजनेस में एजेंट्स हैं, एजेंट प्रिंसिपल का रिलेशन है। लो ने कहा अगर प्रिंसिपल डायरेक्ट सेल करता तो भी तो ट्रांजैक्शन कंसीडर की जाती ना, प्रिंसिपल मिस्टर एक्स को डायरेक्ट सेल करता तो भी तो ट्रांजैक्शन कंसीडर की जाती। अगर प्रिंसिपल अपने एजेंट को दे रहा है और एजेंट आगे एक्स को दे रहा है तो ये भी ट्रांजैक्शन कंसीडर की जाएगी, जीएसटी इज पेएबल, क्योंकि एजेंट आगे एक्स को on behalf of the principal दे रहा है। ठीक, अगर प्रिंसिपल एक्स से डायरेक्ट लेता तो भी तो ट्रांजैक्शन कंसीडर की जाती, सप्लाई कंसीडर की जाती। अगर एक्स ए को दे रहा है और ए प्रिंसिपल को दे रहा है, कहता है भैया ये ट्रांजैक्शन कंसीडर की जाएगी, सप्लाई कंसीडर की जाएगी, and this is taxable. Import of services, पहले यहाँ पर टैक्सेबल वर्ड लिख रखा था, अब उसे काट दिया गया है, तो सिंपल लिखा गया import of services by a person, चाहे वो पर्सन जीएसटी में रजिस्टर्ड है या नहीं है, फ्रॉम अ रिलेटेड पर्सन और from any of his other establishment outside India in the course of और फर्दरेंस ऑफ द बिजनेस। तो अगर इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज हमारे पास दो सिनेरियो हो गए ना, पहला सिनेरियो क्या था, ठीक, यहां पर क्या कहा गया था, for consideration, whether for personal purpose और बिजनेस पर्पस। यहां क्या कहा जा रहा है, विदाउट कंसिडरेशन। किस चीज़ के लिए? यहाँ पर किससे इंपोर्ट किया जा रहा है वो नहीं बताया गया। फ्रॉम एनी पर्सन। यहाँ पर बकायदा बताया गया कि जी जो इंपोर्ट किया जा रहा है either from the related person या फिर कहता है बिजनेस की ही एस्टेब्लिशमेंट है, दूसरी एस्टेब्लिशमेंट है outside India, from any of his other establishment outside India. तो कुल मिलाकर ये भी रिलेटेड ही हो गया, राइट। तो बाहर आपकी कोई ब्रांच है, उससे आप सर्विसेज इंपोर्ट कर रहे हैं, तो चाहे आप सामने वाले को कंसिडरेशन दे रहे हैं नहीं दे रहे, रिलेटेड पर्सन की बात चल रही है। जरूरी नहीं है आप कंसिडरेशन दे भी रहे तो शो करें या प्रॉपर कंसिडरेशन शो करें। लो ने कहा अगर आप कंसिडरेशन नहीं भी दे रहे तब भी हम उसे क्या कंसिडर करेंगे, सप्लाई कंसिडर करेंगे, अगर वो for the furtherance of the business है। और सप्लाई कंसिडर करेंगे तो वैल्यूएशन रूल्स के अकॉर्डिंग उस सप्लाई की वैल्यू निकाली जाएगी जिसके ऊपर जीएसटी इज पेएबल। तो अगर आप शेड्यूल 1 देखें तो यहाँ सारी चीज़ें ऐसी दे रखी है, 2 में, 3 में, 4 में, जहाँ पर लोग क्या आपस में रिलेटेड है और जहाँ पर मैन्युपुलेशन के चांसेस बहुत ज़्यादा है। सामने वाला एक्चुअल में प्राइस शो करे या ना शो करे, कंसिडरेशन शो करे या ना शो करे। लो ने कहा भैया कोई बात नहीं, कोई कंसिडरेशन नहीं है तब भी सप्लाई कंसिडर की जाएगी if that is for the furtherance of business. यहाँ पर भी क्या है, फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। यहाँ पर भी क्या हो रहा है, प्रिंसिपल एजेंट केस में बिजनेस। यहाँ पर भी क्या है, for the furtherance of business. तो अगर रिलेटेड पर्सन्स के बीच में ट्रांजैक्शंस हैं for the furtherance of the business या in the course of the business, तो चाहे कंसिडरेशन है या नहीं है, सप्लाई कंसिडर की जाएगी, वैल्यूएशन रूल्स के अकॉर्डिंग वैल्यू निकाली जाएगी जिसके ऊपर टैक्स इज पेएबल। बताओ जी, यहाँ तक बताओ, कोई डाउट हो तो।
वैसे करवाना तो आज ज़्यादा था, लेकिन अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे तो फिर काफ़ी लेंदी है वो। पहले यहाँ तक बताओ, यहाँ तक अगर चीज़ें क्लियर है तो कोई भी ऐसा पॉइंट जो समझ में ना आया हो। हमने बहुत ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ा है, अगर आप ध्यान देंगे तो एक्चुअल में अभी तक सेक्शन सेवन ही चल रहा है और सिर्फ यहाँ तक पहुँचे हैं हम लोग। इनफैक्ट यही यही कवर हुआ है पूरा, बाकी तो भी रहते हैं।